है आए तो है गास्ट दिस प्रेयां शूनान यह वाचिंग अल्बाउचिन लॉजी तो गैस आज वाले कॉल्कूम स्नाप्डागन शेज़िस के सेवन टैन और कॉल्कूम स्नापडागन 712 के बारे में क्योंकि क्वाल्कूम स्नापडागन 712 वीवस इवन प्रो में आने वाला है और वहीं पर दो फोन ऐसे हैं जो Qualcomm Snapdragon 710 के साथ आते हैं वह है Nokia 8.1 और Realme 3 Pro तो आज देखते हैं इसका क्या difference है क्या आपको upgrade करना चाहिए 710 से 712 में या फिर 712 खरीदना चाहिए तो सबसे पहले हम CPU की बात करते हैं तो Qualcomm के Snapdragon 710 में आपको 2.2 GHz के दो प्रोसेसर मिलते हैं जो Cryo 360 कोर्स पर काम करते हैं जो कुछ नहीं कोटेक्स A75 के कोर हैं वहीं पर 6 और आपको 1.7 GHz की स्पीड देते हैं फ्रेक्वेंसी देते हैं Cryo 360 कोटेक्स A55 वहीं पर Snapdragon 712 में कुछ डिफ्रेंस नहीं है बस थोड़ी फ्रिक्वेंसी बढ़ाई गई है वहाँ पर 2.3 GHz की Cryo 360 कोटेक्स A75 की स्पीड मिलते हैं और 6 1.7 GHz के Cryo 360 कोटेक्स A55 मिलते हैं GPU में भी कोई डिफ्रेंस नहीं है दोनों ही फून में सिमिलर GPU दिये गए है Snapdragon 710 712 में दोनों ही में Adreno 616 दिया गया है तो अन पेपर में बात करूं तो मुझे नहीं लगता तो दोनों ही प्रोसेसर में ISP भी सेम दी गई है Snapdragon 710 में भी Spectra 250 32MP का single और 25MP के dual camera लग सकते हैं और 712 में भी Spectra 250 में 32MP का single और 20MP के dual camera लग सकते हैं तो ISP में अगर camera setup आएगा तो वो भी कुछ जादा difference नहीं आने वाला है तो इसमें भी कुछ अपग्रेड नहीं करा है 710 2 से 2712 पे अब हम बात करते कि इसके modem की इसके upload speed और download speed की तो modem में भी कुछ जादा upload नहीं है Snapdragon 710 में भी आपको Snapdragon X15 का modem मिलता है जो की 800 MBBS की download speed और 150 MBBS की upload speed रखता है कुछ चार्ज में और जो कि मुझे कुछ खास नहीं लगा कि 710 में आपको Qualcomm का कुछ चार्ज 4 मिलता है 712 में कुछ चार्ज 4 प्लस मिलता है तो इसमें कुछ जादा difference नहीं है और audio में भी difference है Snapdragon 710 में आपको acoustic audio technology aptx audio technology मिलती है और Snapdragon 712 में acoustic audio technology मिलती है और aptx audio technology मिलती है वहाँ पर आपको true wireless stereo plus technology मिलती है और broadcast audio technology मिलती है तो यह दो तीन चीजों में अभी तक difference आया है वह होगी है प्रोसेसर की frequency speed audio में और Qualcomm के जो quick charge support करते यहां 4 अभी तक आया नहीं है इंडिया में तो मुझे कुछ फाइदा लगता भी नहीं और 4 से 4 प्लस में मुझे नहीं लगता कुछ जादा difference होगा वहीं पर कोई Qualcomm क्लेम करता है जो 712 होगा वह 10% मतलब 10% से AI better integration होते जो AI चलेगा जो artificial intelligence वाले app चलेंगे वह जादा better चलेंगे 10% और आपको smoother gaming experience देता है 710 के मुकाबले तो 710 में भी काफी अच्छी gaming performance आपको देखने को मिल जाती है कि हमने Realme 3 Pro में भी देखा काफी अच्छी performance है प्रोसेसर होगा 712 में अगर आप यह तक आपने कोई phone ऐसा नहीं लिए जिसमें 710 है तो अगर आपको choice दी जाए अगर मैं आपको choice बोलू तो 712 ज्यादा अच्छा प्रोसेसर नहीं बोलूँगा तो देखना होगा कि overall performance कैसी होती है और क्या आप लोगों को मतलब overall कैसा performance यह सम्म कैमर को दिहान में रखते हुए बैटरिक दिहान में रखते हुए डिस्प्ले वगरा से यह सब देखके हम तब देखना होगा कि काफे अच्छे specs के साथ आ रहा है तो यह देखना होगा कि compar of future में AI apps आएंगे वो थोड़ी better smooth run चने तो 712 मैं आपको recommend करता हूं तो आपको यह video कैसी लगे comment में बताए आपको कौन सा processor आपको अच्छा लगा वह भी आप मुझे comment में बताए और अगर आपने अब तक subscribe नहीं करे वीडियो sorry channel तो आप subscribe करें